दोस्तों ipl 2022 के पहले मुकाबले में आमना सामना होने वाला है चेन्नई सुपर किंग और कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम का, जहां पर इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पहले मुकाबले में दोनों ही टीमें किस तरह की playing11 के साथ जो है वो उतरने वाली है, जहां पर दोनों ही टीमों के कुछ बड़े-बड़े खिलाड़ी जो हैं इस मुकाबले से हो चुके हैं बाहर। तो काफी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होगी, तो आप इस वीडियो को कर दीजिए एक लाइक। और दोस्तों आपको क्या लगता है पहला मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी, चेन्नई सुपर किंग या फिर कोलकाता नाइट राइडर्स? आप अपनी राय कमेंट कर कर जरूर बताएं। बात करें दोस्तों अगर ipl 2022 की, तो 26 मार्च से ipl 2022 की शुरुआत जो है वो हो रही है, जहां पर पूरा शेड्यूल घोषित हो चुका है। पहला मुकाबला चेन्नई सुपर किंग और कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम खेलेगी और मुकाबला जो है वो खेला जाएगा मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में। जहां पर दोस्तों बात करें अगर इस मुकाबले की, तो एक तरफ होंगे एम एस धोनी तो दूसरी तरफ होंगे यहां पर श्रेयस अय्यर, क्योंकि केकेआर की टीम ने श्रेयस अय्यर को 12.5 करोड़ रुपए में मेगा ऑक्शन में खरीदकर अपना कप्तान जो है वो कर दिया है घोषित। ऐसे में दोस्तों बढ़ते हैं दोनों ही टीमों के स्क्वाड की तरफ, किस तरह का दोनों ही टीमों का स्क्वाड है। तो चेन्नई सुपर किंग की अगर बात करें तो मैक्सिमम प्लेयर पिछले साल के ही दोस्तों इस टीम के स्क्वाड में हमें नजर आ रहे हैं, जहां पर 4 खिलाड़ियों को तो इन्होंने रिटेन किया था, जिनमें एम एस धोनी, रविंद्र जडेजा, मोइन अली और ऋतुराज गायकवाड़ का नाम जो है वो शामिल था। इसके अलावा दोस्तों Ambati Rayudu, Robin Uthappa, Dwayne Bravo जैसे अपने बड़े-बड़े खिलाड़ियों को इस टीम ने मेगा ऑक्शन में वापस जो है वो खरीद लिया है। वहीं कुछ बढ़िया नए खिलाड़ी की अगर बात करें तो इनमें दोस्तों हम डेवोन कॉनवे का नाम रख सकते हैं, शिवम दुबे का नाम रख सकते हैं, क्रिस जॉर्डन, एडम मिल्ने जैसे बॉलर्स का भी नाम इस लिस्ट में हम शामिल कर सकते हैं। तो काफी अच्छा स्क्वाड हम कह सकते हैं चेन्नई सुपर किंग का हमें जो है वो आ रहा है नजर। केकेआर की दोस्तों अगर बात करें तो यहां पर सबसे पहले तो इस टीम ने अपना बिल्कुल नया कप्तान जो है वो बनाया ipl 2022 के लिए, श्रेयस अय्यर को इन्होंने खरीदा और कप्तान भी जो है वो कर दिया है घोषित। इसके अलावा दोस्तों इनके स्क्वाड में भी पिछले साल के काफी सारे खिलाड़ी हमें नजर आ रहे हैं, जहां पर आंद्रे रसल, सुनील नरेन, वरुण चक्रवर्ती, वेंकटेश अय्यर जैसे खिलाड़ियों को इन्होंने रिटेन किया था। इसके अलावा आपको बता दें कि पैट कमिंस, नीतीश राणा, शिवम मावी जैसे अपने बड़े-बड़े खिलाड़ियों को ये टीम मेगा ऑक्शन में वापस खरीद कर ला चुकी है। इसके अलावा दोस्तों कुछ बढ़िया नए खिलाड़ी भी हमें यहाँ पर केकेआर के स्क्वाड में नजर आ रहे हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं playing11 की, पर उससे पहले बात कर लेते हैं कि पहले मुकाबले में कौन-कौन से खिलाड़ी अनअवेलेबल हमें नजर आएंगे। सीएसके की दोस्तों अगर बात करें तो यहां पर ऋतुराज गायकवाड़ और दीपक चहर, दो बहुत ही बड़े नाम जो कि हमें पहला मुकाबला मिस करते हुए नजर आएंगे। दीपक चहर तो दोस्तों यहां पर करीब आधे सीजन से बाहर हो चुके हैं, वहीं ऋतुराज गायकवाड़ भी अभी तक पूरी तरीके से रिकवर नहीं हो पाए हैं। तो दो बहुत ही बड़े खिलाड़ियों को चेन्नई सुपर किंग की टीम मिस करने वाली है। सीएसके की playing11 की बात करें तो यहां पर रॉबिन उथप्पा और डेवोन कॉनवे ओपन करते हुए दोस्तों हमें नजर आएंगे। मोइन अली नंबर 3 पर, तो अंबाती रायडू नंबर 4 पर हमें नजर आएंगे। पांचवें नंबर पर दोस्तों शिवम दुबे होंगे, तो छठे नंबर पर एम एस धोनी, सातवें नंबर पर रविंद्र जडेजा हमें नजर आएंगे, तो आठवें नंबर पर ड्वेन ब्रावो। इसके बाद दोस्तों राजवर्धन इनकी playing11 में नजर आएंगे। एडम मिलने एक फॉरेनर फास्ट बॉलर होंगे और के एम आसिफ दोस्तों यहाँ पर इंडियन फास्ट बॉलर जो है वो होने वाले हैं। कुछ इस तरह की playing 11 Chennai super king की नजर आएगी। वहीं केकेआर की दोस्तों अगर बात करें तो आपको बता दें कि पैट कमिंस शुरुआती मुकाबले के लिए जो है वो अनअवेलेबल है। इसके अलावा दोस्तों एलेक्स हेल्स ने अपना नाम आईपीएल 2022 से बाहर कर लिया है और टीम एरन फिंच को इनके रिप्लेसमेंट के तौर पर लेकर आई है। playing11 की बात करें तो यहां पर वेंकटेश अय्यर और सैम बिलिंग्स हमें ओपन करते हुए नजर आने वाले हैं, जहां पर Sam Billings as a wicket keeper batsman हमें नजर आएंगे। इसके बाद नंबर तीन पर दोस्तों इनके कैप्टन श्रेयस अय्यर हमें नजर आएंगे। चौथे नंबर पर नीतीश राणा होंगे, तो पांचवें नंबर पर रिंकू सिंह playing11 में हमें जो है वो आएंगे नजर। छठे नंबर पर दोस्तों आंद्रे रसल, तो सातवें नंबर पर होंगे सुनील नरेन, आठवें नंबर पर शिवम मावी, तो नौवें नंबर पर टिम साउदी। इसके बाद दोस्तों उमेश यादव इनकी playing11 में नजर आएंगे और वरुण चक्रवर्ती इनके सबसे मेन स्पिनर जो है वो होने वाले हैं। तो कुछ इस तरह की playing11 KKR की हमें नजर आएगी। वहीं चेन्नई सुपर किंग की बातचीत हम पहले ही कर चुके हैं, किस तरह की सीएसके की playing11 हमें जो है वो आने वाली है नजर। अब दोस्तों आपको कैसी लग रही है दोनों टीमों की playing11, आपको किस टीम की playing11 लग रही है बेहतर, आप अपनी राय कमेंट कर कर जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।